नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all exam guide group पर। दोस्तों, इस वीडियो में 1000 क्वेश्चन का पार्ट वन है, जो कि क्वेश्चन है इंडियन पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड। हर एग्जाम में सात से आठ नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इस सब्जेक्ट से। तो वीडियो को अंत तक आप देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हम आपके लिए इसके सारे पार्ट्स प्रोवाइड कराएंगे, तो इसके लिए आप चैनल से ज़रूर जुड़ जाइएगा। अगर आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन क्लिक कर लीजिएगा, जिससे जब भी वीडियोस अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन मिले और ये क्वेश्चंस आप अपने पास नोट्स बनाकर रख लें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी पुनः कब और किस कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे? तो ये इलाहाबाद अधिवेशन जो कि अठारह सौ बानवे में हुआ था उसके अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता को समाप्त करने का प्रावधान है? तो भारत के संविधान के अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता को समाप्त करने के प्रावधान का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कब सेवानिवृत्त होते हैं? तो जिनकी उम्र छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु पूरी करने तक कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल अपनी सेवा से मुक्त होते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति जी के द्वारा की जाती है। किसी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय कौन देता है? तो लोकसभा अध्यक्ष किसी भी विधेयक को धन विधेयक होने का अंतिम निर्णय देता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा था? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा कहा था, heart and soul of constitution कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाने की स्थिति में क्या होता है? तो उसे मंत्री पद से त्याग पत्र देना पड़ता है अगर किसी भी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाए तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव की अधिघोषणा कौन करता है? तो राज्यसभा के द्विवार्षिक चुनाव की अधिघोषणा को निर्वाचन आयोग जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा भंग कर सकता है? तो राष्ट्रपति संविधान के अनुच्छेद नंबर पचासी के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है। किस संविधान संशोधन के द्वारा प्रिवी पर्स मान्यताएं तथा विशेषाधिकार को समाप्त कर दिया गया था? तो छब्बीसवां संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, उसके अंतर्गत उसके द्वारा प्रिवी पर्स मान्यताएं तथा विशेषाधिकार को समाप्त कर दिया गया था, इनडायरेक्ट वीटो को समाप्त कर दिया गया था। संविधान के किस अनुसूची में राज्यपाल, राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश आदि के वेतन आदि दिए गए हैं? तो संविधान की द्वितीय अनुसूची में राज्यपाल, राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश आदि के वेतन के बारे में जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने हेतु कितने दिन पूर्व उन्हें नोटिस भेजना होता है? तो राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने हेतु चौदह दिन पहले उनके लिए नोटिस भेजना होता है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है? तो अनुच्छेद चौवन के अंतर्गत राष्ट्रपति जी का निर्वाचन होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का कितना भाग विधानसभा से चुनकर आता है? तो एक बटे तीन भाग विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या का विधानसभा से चुनकर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद 75 में किसके बारे में चर्चा होती है? तो मंत्री परिषद के बारे में संविधान का अनुच्छेद 75 जो है हमें बतलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी सदस्य द्वारा किसी अन्य सार्वजनिक महत्व के विषय पर विचार करने के लिए सदन की चल रही वर्तमान कार्यवाही बंद करने का प्रस्ताव क्या कहलाता है? तो इसे काम रोको प्रस्ताव कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, काम रोको प्रस्ताव कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संविधान के सातवीं अनुसूची के अंतर्गत केंद्रीय सूची है जिसमें किसका विषय है? तो सातवीं सूची में संतानवे विषय हैं और इस सातवीं सूची में कौन से विषय वर्णित हैं ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, अगर संविधान की आपको थोड़ी बहुत भी जानकारी हो। आपको बताना है संविधान की सातवीं अनुसूची में किसके बारे में जानकारी दी गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा पंचवर्षीय योजनाओं का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पंचायती राज प्रणाली किस पर आधारित है? तो सत्ता के विकेंद्रीकरण पर आधारित है पंचायती राज प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष कौन थे? तो एम अनंत शयनम आयंगार भारत के प्रथम लोकसभा के उपाध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षा पहले राज्य सूची के अंतर्गत आती थी, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इसे समवर्ती सूची में लाया गया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसे समवर्ती सूची में लाया गया। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संविधान के किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की श्रेणी से निकाल दिया गया है? तो संविधान के संशोधन नंबर 44 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से निकाल दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी स्वतंत्र भारत में राज्यसभा के प्रथम सभापति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो गणेश वासुदेव मावलंकर स्वतंत्र भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन हालांकि अब चेंज हो गया है, लेकिन एग्जाम में पूछा जाता था। तो जम्मू कश्मीर को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत विशेष अधिकार का दर्जा प्राप्त था, जो कि अब नहीं रहा है? तो अनुच्छेद 370 के अंतर्गत ऐसा था, लेकिन अब इसे समाप्त कर दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। लोकसभा सदस्यों को शपथ कौन ग्रहण कराता है? लोकसभा सदस्यों को शपथ कौन ग्रहण कराता है? तो इसका राइट आंसर है राष्ट्रपति अथवा उसके द्वारा अधिकृत व्यक्ति व्यक्ति जो है लोकसभा सदस्यों को शपथ ग्रहण कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अप्रत्यक्ष व्ययों की पूर्ति के लिए भारत की आकस्मिक निधि से कौन धन निकाल सकता है? तो राष्ट्रपति जी के पास ये पावर है जो अप्रत्याशित व्ययों की पूर्ति के लिए भारत की आकस्मिक निधि से धन को निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस सामाजिक बुराई को दूर करने के लिए शारदा एक्ट बनाया गया था? तो बाल विवाह को खत्म करने के लिए, दूर करने के लिए शारदा एक्ट बनाया गया था। इनडायरेक्ट शारदा एक्ट जो है बाल विवाह से संबंधित है, यह भी क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो डॉक्टर सरपल्ली, माफ करिएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारत में संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन किसके द्वारा होता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा भारत के संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन ऑपरेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष तथा अखंडता शब्दों को किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो ये तीनों शब्द जो हैं बयालीसवें संविधान संशोधन, जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, इसके द्वारा जोड़े गए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि भारत का राष्ट्रपति पद त्याग करना चाहता है तो उसे पदत्याग का पत्र किसे भेजना पड़ता है? तो वो उपराष्ट्रपति को पदत्याग का पत्र भेजता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वित्त आयोग का गठन किसके द्वारा होता है? तो संविधान के प्रावधान के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो केसी पंत जो हैं दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। बहुत ही ज्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित हैं? तो भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां संसद में निहित हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारतीय संविधान के अंग नीति निर्देशक सिद्धांतों का स्रोत हैं। भारतीय संविधान के अंग नीति निर्देशक सिद्धांतों का स्रोत क्या है? तो ये आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक सिद्धांत लिए गए हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया दी गई है? तो अनुच्छेद 368 में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया दी गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। समाजवाद वह टोपी है जो सुविधानुसार पहनी जा सकती है, यह कथन किस प्रसिद्ध आलोचक का था? तो सी ई एम जोड का यह कथन था। ऑप्शन नंबर सी ई एम जोड इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस एक्ट के तहत भारतीय सचिव की स्थापना हुई थी? तो भारतीय परिषद अधिनियम 1858, 1858 के तहत भारतीय सचिव पद की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? तो मुख्य चुनाव अधिकारी परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
संविधान के किस अनुच्छेद में यह उक्ति है, केंद्रीय कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई व्यवधान ना उपस्थित हो, किसमें उल्लेखित है? तो अनुच्छेद दो सौ सत्तावन में यह जानकारी दी गई है कि केंद्रीय कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई व्यवधान ना उपस्थित हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सार्वजनिक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो सार्वजनिक लेखा समिति में राज्यसभा के सात सदस्य उपस्थित होते हैं या सदस्य होते हैं। किस संविधान संशोधन के तहत लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष से घटाकर पांच वर्ष कर दिया गया? तो चवालीसवें संविधान संशोधन के तहत लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष से घटाकर पांच वर्ष कर दिया गया। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। संविधान में मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधान किस समिति की संस्तुति के आधार पर सम्मिलित किए गए हैं? तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधान संस्तुतियों के आधार पर सम्मिलित किए गए हैं संविधान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अभी तक कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? तो ओनली ऑन एक बार भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन हुआ है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वह कौन सा अनुच्छेद है जिसके प्रावधानों के अंतर्गत अपवाद स्वरूप भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकार प्रदान किए जाते हैं? तो अनुच्छेद अठारह के अंतर्गत ये सभी अलंकरण प्रदान किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन के तहत सिक्किम को भारत का बाईसवां राज्य घोषित किया गया? तो छत्तीसवां संविधान संशोधन जो था, जो कि उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था, इसके अंतर्गत सिक्किम को भारत का बाईसवां राज्य घोषित किया गया। सिक्किम के वर्तमान राज्यपाल का नाम और सीएम का नाम प्लस यहाँ की राजधानी का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय व आत्मा कहा? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार को भारत का हृदय व आत्मा कहा था। भारतीय संविधान संविधान सभा को अंगीकृत, भारतीय संविधान संविधान सभा में कब अंगीकृत किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसे अंगीकृत किया गया। सरकारिया आयोग किस विषय से संबंधित था? तो अनुच्छेद पिचासी के अंतर्गत आने वाले कार्यों से सरकारिया आयोग संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सरकारिया आयोग किस विषय से संबंधित था? तो केंद्र और राज्य के संबंध में जो जांच थी उससे संबंधित था सरकारिया आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने की शक्ति किसके पास है? तो राष्ट्रपति जी के पास में भारतीय संविधान के प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने की शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। योजना आयोग का गठन, बात हो रही है योजना आयोग का गठन 1950 में किसके द्वारा हुआ था? तो योजना आयोग का गठन 1950 में मंत्रिमंडल के निर्णय के द्वारा हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान के सदस्यों को कितने, किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था? तो भारतीय संविधान के सदस्यों को प्रांतों की विधानसभाओं ने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान संशोधन करने की प्रभावित है प्रक्रिया भारत के संविधान की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बावन द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूचियां जोड़ी गई थी? तो पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बावन के द्वारा संविधान में ग्यारह अनुसूचियां जोड़ी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में निहित है? तो भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। दल बदल विरोधी कानून संविधान का कौन सा संशोधन संबंधित है इससे? तो बावनवां संविधान संशोधन है संबंधित है इससे, जो कि उन्नीस सौ पिचासी में हुआ था। दल बदल विरोधी कानून बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी सन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। लोकसभा की सदस्यता हेतु न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? तो 25 वर्ष इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सतासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 में निर्वाचन क्षेत्रों की परिसीमन का आधार किस जनगणना को निश्चित करके किया गया? तो 2001 की जो जनगणना थी उसी के अकॉर्डिंग सतासीवें संविधान संशोधन में निर्वाचन क्षेत्रों की परिसीमन का आधार लेकर किया गया उनके परिसीमन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मूल अधिकार एवं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में क्या अंतर है? तो मूल अधिकार वाद योग है, जबकि नीति निर्देशक तत्व वाद योग तत्व नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारतीय संविधान के अनुसार राजनीतिक शक्ति का आधार क्या है? तो भारतीय जनता राजनीतिक शक्ति का आधार है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहते हैं? तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो है उसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता को प्रदान करता है? तो भारतीय संविधान एकल नागरिकता को प्रदान करता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, किस संविधान संशोधन में संविधान की प्रस्तावना को संशोधित किया गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था में संविधान की प्रावधान प्रस्तावना को संशोधित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान सभा के स्थायी सदस्य कौन थे? तो संविधान सभा के स्थायी सदस्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे। भारतीय संविधान में प्रदत्त मूल अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता कौन सी है? तो राष्ट्रपति जी मूल अधिकारों को निलंबित करने की अपनी पावर रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिटिश संसद द्वारा इंडियन इंडिपेंडेंट एक्ट कब पारित हुआ था? तो ब्रिटिश संसद के द्वारा इंडियन इंडिपेंडेंट एक्ट जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान बनाने वाली प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी संविधान बनाने वाली प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान का अनुच्छेद तीन सौ छप्पन संबंधित किससे है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में प्रथम संशोधन कब किया गया? तो भारत के संविधान में प्रथम संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, कैबिनेट मिशन योजना में क्या संविधान निर्माण के लिए प्रस्तावित संविधान सभा को वयस्क का मताधिकार के आधार पर निर्वाचित करने को स्वीकार किया गया था? तो नहीं, वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित करने के लिए बिल्कुल भी स्वीकार नहीं किया था कैबिनेट मिशन योजना में संविधान निर्माण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बना दिया गया था? तो 1962 में गोवा सहित समस्त पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बना दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस संविधान में, माफ करिएगा, संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो सोवियत संघ के संविधान से संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार लिया गया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की सुविधानुसार किया जाएगा। ये कथन किसका है? तो के टी शाह नाम के दार्शनिक का, के टी शाह नाम के व्यक्ति का ये कथन है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व तत्व एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की सुविधा अनुसार किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के संशोधन हेतु क्या संसद को विशेष बहुमत और कम से कम आधे राज्यों का अनुसमर्थन आवश्यक है? तो हाँ बिल्कुल, लेकिन किंतु सभी संशोधनों को पूरा करने के लिए यह बहुमत अनिवार्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु पूर्ण कितनी होनी चाहिए? तो कम से कम 35 वर्ष का वो होना चाहिए राष्ट्रपति बनने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार करते हैं। एक वर्ष में कम से कम कितनी बार संसद की बैठक होना आवश्यक है? तो एक वर्ष में कम से कम दो बार संसद की बैठक होना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में वह मंत्री जो संसद के दोनों सदनों में से किसी सदन का सदस्य नहीं है, उसे कितने समय बाद मंत्री पद से मुक्त हो जाना पड़ता है? तो छह महीने के बाद उसे मंत्री पद से मुक्त हो जाना पड़ता है। किसी राज्य का लोकसभा तथा राज्यसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व है तो उत्तर प्रदेश में यह प्रतिनिधित्व लोकसभा और राज्यसभा का सबसे ज़्यादा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता कौन होता है? तो भारत का महान्यायवादी, जिसे आप अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कहते हैं, भारत सरकार का मुख्य विधि परामर्शदाता होता है। संविधान की अनुसूची में केंद्र एवं राज्यों के बीच संवैधानिक शक्तियों का बंटवारा किसमें दिया गया है? तो सातवीं अनुसूची में दिया गया है। जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था वही क्वेश्चन मैंने आपको बता भी दिया। स्टार्टिंग में तीसरे नंबर का क्वेश्चन पूछा था मैंने आपसे। राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व किस राज्य का है और कितना है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे ज्यादा राज्यसभा का प्रतिनिधित्व है, जो कि इकतीस व्यक्तियों का है, इकतीस सदस्य हैं राज्यसभा से। भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए निर्वाचन मंडल के सदस्य कितने होते हैं? तो भारत में राष्ट्रपति चुनाव के निर्वाचन मंडल के सदस्य हैं लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधान परिषद और उसके सभाओं के निर्वाचित सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियों के बारे में वर्णित है? तो अनुच्छेद एक सौ उनचास में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्य और शक्तियों के बारे में जानकारी मिलती है। संविधान के किस अनुसूची में दल परिवर्तन के आधार पर अयोग्यता के बारे में उपबंध है? तो दसवीं अनुसूची में दल परिवर्तन के बारे में आधार पर अयोग्यता के बारे में उपबंध दिया गया है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पौंडीचेरी के प्रशासक तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह के प्रशासक को क्या कहते हैं? तो पौंडीचेरी और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के प्रशासक को उपराज्यपाल कहा जाता है। बिहार में लोकसभा तथा राज्यसभा के लिए कितनी सीटें निर्धारित की गई हैं? तो लोकसभा के लिए 40 सीट और राज्यसभा के लिए 16 सीटें निर्धारित की गई हैं। तो दोस्तों ये था पॉलिटी का पार्ट वन। कैसा लगा वीडियो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो आपके लिए पर डे प्रोवाइड कराया जाएगा। आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं, राज्यों की सीमा में परिवर्तन करने की शक्ति किसे प्राप्त है? अगर आप इसका आंसर बता सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना आंसर शेयर करिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे और भी दोस्त जुड़ सकें चैनल से और इस वीडियो को देख सकें। और हमारे वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके आप शेयर करिए, स्टेटस लगाइए, व्हाट्सएप के माध्यम से भेजिए, फेसबुक के माध्यम से शेयर करिए, यूट्यूब पर अपने ग्रुप्स में शेयर करिए, टेलीग्राम पर शेयर करिए, जिस पर भी आप अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और सबसे अच्छी बात, चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर क्लिक कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। ज़रूर चैनल को सपोर्ट करिएगा, वीडियो को ज़रूर प्यार दीजिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा, शेयर जो है वीडियो को ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।